तो आज हम PhD Admission में डिस्कॉस करने वाले हैं डिफेंस इस्टिटूट ऑफ एडवांस टेक्नोलजी के PhD Admission के बारे में लास्ट इसकी 13 ऑफ जैन हैं तो चलिए देख लेते हैं सारी डिटेइल्स तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह विबसाइट है थेडाइट्सटरी.com और इस पर आपको PhD Admission पर क्लिक करना है तो इस पर क्लिक कर दीजेए यह इंस्टिट्योट पुने में हैं यहाँ पर सब्जेक्ट्स के अगर हम बात करें तो सब्जेक्स में आपके यह aerospace engineering है, computer sensor engineering है, mechanical engineering है, applied physics है, electronics engineering है, applied mathematics है and material engineering है उसके सासद applied chemistry भी है तो यह सारे सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पर और जो इसकी last date है वो है 13th Jan and 4th week of January में यह इसका program जो है वो start हुजाएगा return test की जो date है वो 14th Jan यह बोल्ड है interview की या फे return test की, तो यह final नहीं है, disability criteria इन्होंने दिया हुआ है subject wise आप यहाँ से चेक्ट कर सकते हैं and इसके सासद अगर हम बात करें तो आपको कोई national level का test qualified होना चाहिए इसके लिए okay and 30 years से जादा नहीं होनी चाहिए age उसके बाद relaxation यहां पर देख सकते relaxation भी दिया हुआ है and application process जो है उसको आप इनकी जो official website उससे जाकर apply कर सकते हैं fee 500 है जेनर वालों के लिए reserved category के लिए और women के लिए 250 है and financial assistance भी है यहां पर scholarship भी है 15,000 है यहां पर okay तो यह सारे subjects है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर मैंने लिंक दिया official website का इस पर क्लिक कर लीजे तो यहां से आपको PDF आजाएगा सब्जेक्ट वाइस तो रोबोट रोबोटिक्स भी है यहां पर कॉंटम टेक्नोलजी भी है सब्जेक्ट में और सीट्स पर आपे मैंशन है कि कितनी सीट्स हैं तो यह लास्ट एट है तो 50,000 इसकी फी है पर स्मेस्टर और कॉशन डिपोजट होगा आपको 10,000 का यह नो ने मेंशन किया है तो यह साइड डेटेल्स है आपके लिए बेनिफीशल होगी थैंक यू सो मच